असलाम अलेकुम, बैटब, MCQ 2017, First Year Mathematics का हमने पिछले तीन लेक्शर में 14 पार्ट कराएं, आज इंशाला ये कम्प्लिट करते हैं, इसका MCQ के बागी 5-6 पार्ट गी, यहाँ देखो, तो number of elements ये में हैं, इसको ऐसे पढ़ेंगे X, such that X belongs to integer, और minus 1 से 5 तक हैं, तो अगर मैं set A को प्रॉपर तो अब लिखना चाहूँ, X, minus 1 से start होगा, minus 1 के बाद 0 लिखेंगे, फिर plus का 1 लिखेंगे, फिर 2 लिखेंगे, फिर 3 लिखेंगे, फिर 4, फिर 5, फिर 6, फिर 7 और फिर 8, ये set हमारा complete होगा, minus 1 से start होगा, और कहां तक जाएगा, पिलस 5 तक, minus 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5 पे आके close होजाएगा, क्या पुछा गया है, number of element बताइए, counting कर लें, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, तो इसमें जो है, number of element हमारे पास 7 बिल गए, तो 7 is the correct answer, यहाँ पर आओ, यह बड़ा famous question है, अकसर paper में आता है, यह एक matrix दियावा है, इस matrix की value दिवी है, lambda, 3, 2, और 4 दियावा है, यह matrix है, इस matrix को A suppose कर लें, इस matrix का नाम क्या है, singular matrix, आप जानते हैं, किसी matrix को, square matrix को, singular matrix कहेंगे, अगर उसके determinant का जवाब कितना आ रहा हो, 0 के बराबर आ रहा हो, तो यह matrix singular है, lambda मालूम करना है, तो इसका determinant हम मालूम करते हैं, lambda, 3, 2, और 4, पर चोई आ जाएगा, lambda, यह पढ़ा जाएगा, 4 lambda, 2, 3, 6, अब matrix की nature क्या है, singular, तो इसका mathematical मतलब क्या होगा, determinant 0, यह 0 replace कर देंगे, you get 4 lambda, minus 6, minus 6, यह 6 equal आ जाएगा, 4 lambda के बराबर, 6 upon 4, यह lambda आ जाएगा, और cancel करने के बाद, 3 upon 2, lambda की value 3 upon 2, यह lambda की value 3 upon 2 आ गए, अब आएए से related, और हमारे पास question है, कहा जा रहा है, distance मालूम करना है हमें, between two points, यह एक point दियावा है, यह दूसरा point दियावा है, यह एक point है, यह second point है, इस point के coordinate, 1,1 है, इस point के coordinate, 2,1 है, इसको join कर दें, यह distance मालूम करना है, यह distance formula आप second year में पढ़ेंगे, यह कुछ इस तरह से है, x2 minus x1 का whole square, plus of y2 minus y1 का whole square, इस formula में, जो पहला point है, उसको x1, y1 का नाम देदें, और जो दूसरा point है, उसको x2 और y2 का नाम देदें, पहला point क्या है, 1,1, दूसरा point क्या है, 2,1, अब अगर मैं formula अपलाई करता हूँ, x1, y1, 11 हो गया, x2, y2, 21 हो गया, according to formula, x2 minus x1, x2 minus x1, 2 minus 1, 2 minus 1 का whole square, फिर formula है, y2 minus y1, y2 minus y1, y2 minus y1 का मतलब 1 minus 1, इसका whole square आ जाएगा, 2 minus 1, 1 के बराबर है, 1 का square 1 आ गया, 1 minus 1, 0, 0 आ जाएगा, 1 का under root 1, 1 का root किसके बराबर आ गया, 1 के बराबर, तो इसका जवाब आ जाएगा, 1 unit, ये इसका result आ जाएगा, अच्छा बटा, अब आएगे, किसी से मतालिख हम questions करते हैं, एक circle की बात की जाए, आपने तीन किसम के circle अभी पढ़े है, चैप्टर नमबर 12 में, एक circle मनाए जाए, inscribe, अंदर हो वो, within a triangle, ये triangle हमारे पास है, एक circle draw करें, जो triangle के अंदर बन रहा हो, एक circle inscribed within a triangle, so that it touches all the sides, ये तमाम sides को touch कर रहा है, इस circle को नाम देते हैं, आप, inscribe है, किसी हवाले से, इसको in circle का नाम दिया जाएगा, तो यहाँ पर ये in circle इसका जवाब आजएगा, अच्छा बटा, अब देखें, इसमें, दो question नमबार पर और हैं, the principal value of 10, 10 arc 10, ये 10 लिखावा है, और ये लिखावा है, आर्क 10 minus 1 लिखावा है, बचुँ याँ देखेगा, आर्क के माने है 10 inverse, आर्क के माने क्या है, 10 inverse minus 1, अब ये 10 रहेगा, 10 inverse minus 1, calculator में निकाला जाए, तो ये minus का 45 degree के बराबर आजएगा, minus 45 निकालेंगे, you get minus 1, तो ये minus 1 इसका जवाब पढ़ा जाएगा, ठीक है, 10 inverse minus 1 निकालें, तो result आएगा minus 1, minus 45 degree के बराबर with calculator, आपको calculator अलाओ है, फिर इस minus 45 का, आप जो है वो 10 निकालेंगे, तो ये minus 1 के एक वला जाएगा, अच्छो आप देखें, ये last part है, क्या करना है, आर्क लेंद, आफ़ यूनिट सर्कल, सेंटरल एंगिल, पाई वाई 6, इसकी वैलू आपने निकालेंगे, ठीक है, आप, आर्क लेंद आपने सर्कल के केस में पढ़ी, आर्क लेंद, आर्क लेंद मालूम करना है, एस आपको मालूम करना है, ठीक है, एस आपको मालूम करना है, और आर्की वैलू, आर्की वैलू जो है, यूनिट सर्कल है, ये बताएं, what do you mean by unit circle एक ऐसा circle जिसकी value 1 के बराबर होती है central angle pi by 6 angle को theta से show करते हैं ये pi by 6 radian के बराबर आदेगा तो arc length s आपको मालूम करना है unit circle का मतलब है r की value 1 के बराबर है theta की value है pi by 6 के बराबर है पचो s बराबर है r theta r की जगा 1 replace कर देंगे theta की जगा pi by 6 replace कर देंगे ये multiply होगा pi by 6 हो जाएगा और आप जानते हैं pi की value 3.142 तो dash को divide कर देंगे फिर आप 6 से divide कर देंगे तो equal आजएगा 0.52 0.52 आजएगा ये 0.52 आपने replace कर दिया ये mcqs का mcqs आज complete हो गए आपको ये पसंद आयोंगे